नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शुभम गुप्ता, आपका इंग्लिश एजुकेटर और JC Academy के हमारे इस यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, जिस तरह से मैंने आपसे वादा किया था कि सुपर हंड्रेड क्वेश्चंस और कॉन्सेप्ट्स का मैं एक सीरीज लेकर के आपके लिए आऊँगा और जो कि स्पेसिफिक हमारे पास रहेगा SSC CGL Tier 2 सन 2022 और 23 की जो वैकेंसीज हैं उनके लिए। तो दोस्तों, अभी तक यदि आपने मेरे चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो भैया फटाफट से आप इसको ज्वाइन कर लीजिए। हमारी सक्सेस स्टोरीज हमारे लिए बहुत कुछ दोस्तों यहां पर कहती हैं। ऑल इंडिया रैंक 4 किसी पर्टिकुलर पोस्ट के लिए देना ये कोई छोटी मोटी बात नहीं। और फिर बच्चों का ये फीडबैक आना कि एज it is वही क्वेश्चंस जो कि क्लास में हुए, जो यूट्यूब पर हुए और जो Video Courses में थे, दोस्तों ये बहुत कुछ कहता है। तो आज से हम इस पर्टिकुलर सीरीज की शुरुआत कर रहे हैं। एक बात मैं यहाँ पर आपको यहाँ पर बताना चाहूंगा कि क्वेश्चंस के साथ दोस्तों यहाँ पर मैं कॉन्सेप्ट भी उसका डिटेल में डिस्कस करूंगा, ताकि किसी भी प्रकार से इंग्लिश ग्रामर का कोई भी आपके पास कोना कॉन्सेप्ट वाला अछूता नहीं रह जाए। अप्रोच आज मेरी यहां पर दोस्तों रहने वाली है CTQ, that is concept through questions. मैं लिख के देता हूं, इन्हीं क्वेश्चंस में से एग्जाम में आने वाला है। चले दोस्तों, अब अगर मैं इसी बेसिकली सीरीज में आगे बढ़ूं तो यहां पर सबसे पहला क्वेश्चन जो हमारे पास है वो सेंटेंस इंप्रूवमेंट का है। दोस्तों यहां पे लिखा हुआ है कि भाई एक ये पर्टिकुलर सेंटेंस है कि if I would have known the truth I would have admitted it. तो ये बेसिकली जो पार्ट है ये बोल्ड में हमने यहां पर किया हुआ है। हो सकता है कि ये बोल्ड वाला पार्ट और अंडरलाइंड पार्ट सही हो, यदि सही है तो फिर नो इंप्रूवमेंट मैं यहां पर लिखूंगा। यदि ये गलत है तो फिर इसकी जगह क्या आना चाहिए, ऑप्शन ए आना चाहिए, ऑप्शन बी आना चाहिए या ऑप्शन सी दोस्तों मेरे पास यहां पर आना चाहिए। अब बहुत ध्यान से देखिए, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का जो मेरे प्यारे दोस्तों जो कॉन्सेप्ट यहां पर हमारे पास है वो पहले मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूं। ये जो क्वेश्चन हमारे पास है दोस्तों, ये क्वेश्चन है मेरे पास कंडीशन का। ये जो क्वेश्चन मेरे पास है ये क्वेश्चन है मेरे पास कंडीशन का। मुझे कैसे पता लगा कि ये कंडीशन का क्वेश्चन है, क्योंकि भाई यहां पर इफ लगा हुआ है, बड़ी सिंपल सी बात है। और अगर मैं कंडीशंस के ऊपर देखो मेरे प्यारे दोस्तों, यदि मैं जाता हूं तो कंडीशंस मेरे पास तीन प्रकार की होती हैं। पहली होती है ओपन कंडीशन, दूसरी होती है सेमी क्लोज्ड कंडीशन और तीसरी मेरे पास होती है क्लोज्ड कंडीशन। ओपन कंडीशन में कंडीशन लिखी जाती है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म या वर्ब के साथ एस और ईएस लगा करके। डायरेक्टली यदि यहां पर मैं बोलूं तो प्रेजेंट इनडेफिनिट में मेरे पास कंडीशन लिखी जाती है। और ओपन कंडीशन में जो रिजल्ट लिखा जाता है वो will plus verb की बेस फॉर्म में लिखा जाता है। जरूरी नहीं है कि विल का इस्तेमाल हो, आप सेंटेंस के कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से can, shall, may किसी भी चीज का इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर आता है semi closed condition. Semi closed condition में कंडीशन वर्ब की सेकंड फॉर्म में लिखते हैं और रिजल्ट लिखते हैं वुड प्लस वर्ब की बेस फॉर्म में। वुड की जगह आप यहां पर शुड, कुड, माइट कुछ भी लिख सकते हैं according to the context of the sentence. तीसरा आता है क्लोज्ड कंडीशन। क्लोज्ड कंडीशन में कंडीशन लिखते हैं हैड प्लस वी थ्री में और रिजल्ट लिखते हैं would plus have plus verb की थर्ड फॉर्म में। फाइन, चलिए अब है क्या कि वर्ब की बेस फॉर्म का हम इस्तेमाल इसलिए कर रहे हैं क्योंकि विल और वुड जो हमारे पास यहाँ पर है वो एक मॉडल है और मॉडल्स के साथ में हम लोग वर्ब की बेस फॉर्म का ही इस्तेमाल करते हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन ये कि ओपन कंडीशन में हम उन इवेंट्स का जिक्र करते हैं जो कि प्रोबेबल होते हैं, मतलब जो हो सकते हैं। सेमी क्लोज्ड कंडीशन में उन इवेंट्स का जिक्र करा जाता है जो कि इम्प्रॉबेबल या इमेजिनरी होते हैं, जो हो ही नहीं सकते, जिसके बारे में सिर्फ आप इमेजिन कर सकते हो, नहीं हो सकते। और क्लोज कंडीशन तो दोस्तों देखो पास्ट के लिए होती है, जहां पर कंडीशन भी पास्ट की होगी, रिजल्ट भी पास्ट का होगा। यदि पास्ट में ऐसा हुआ होता तो ऐसा हो जाता। अब क्लोज्ड कंडीशन दोस्तों पास्ट के लिए होती है और यहां पर मैं आपको बताऊं ओपन कंडीशन और जो मेरे पास सेमी क्लोज्ड कंडीशन है ये दोनों की दोनों मेरे पास होती है प्रेजेंट के लिए और फ्यूचर के लिए। अब ये प्रेजेंट और फ्यूचर के लिए है, फिर आप कहोगे कि रिजल्ट में तो वुड भी लिखा हुआ है। दोस्तों कंडीशंस का टेंस के साथ में कोई लेना देना नहीं होता है, इस बात को हमेशा ध्यान में रखें। तो जब मैं क्वेश्चन को देखता हूं तो मैंने यहां पे देखा if I would have known the truth, fine. तो इतना जो मेरे पास पार्ट है ये मेरे पास कंडीशन का पार्ट है। I would have admitted it, ये जो यहां पर मेरे पास पार्ट है ये मेरे पास रिजल्ट का पार्ट है। मेरे प्यारे दोस्तों ये जो रिजल्ट में मेरे पास वर्ब फॉर्मेट में लिखा है, ये would plus have plus verb की थर्ड फॉर्म लिखी है ना, ये would plus have plus verb की थर्ड फॉर्म लिखी है। तो भाई would plus have plus verb की थर्ड फॉर्म कहां पर आती है, ये रिजल्ट का पार्ट कहां पर होता है? ये होता है रिजल्ट का पार्ट क्लोज्ड कंडीशन में। और क्लोज्ड कंडीशन में कंडीशन कैसे लिखते हो? हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म में। तो यहां पर वुड हैव नोन नहीं आना चाहिए था, यहां पर हमारे पास आना चाहिए था ऑप्शन ए, मतलब हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। फाइन, इस प्रकार से आप कंडीशंस के किसी भी क्वेश्चन को कर सकते हैं। कंडीशन में यदि वो चीज सही दी हुई है तो भाई फिर रिजल्ट का पार्ट देख लीजिए। रिजल्ट के पार्ट में बेसिकली यदि वो सही दिया हुआ है तो फिर कंडीशन का पार्ट आप मैच करके देख लीजिए। चलिए दोस्तों, ENGLISH ADVANTAGE मतलब मेरे सीजीएल के मेंस का कोर्स मैं फिर से आपसे रिपीट कर रहा हूं, परचेस करना इसको ना भूलें। चलिए क्वेश्चन टू में यहां पर आता हूं कि she was unhappy even after she married, sorry, she was married into an accommodative and caring family. दोस्तों क्वेश्चंस का लेवल इसलिए थोड़ा सा अच्छा है क्योंकि टीयर 2 की बात हो रही है, लेकिन अभी जो एसएससी के एग्जाम्स आने वाले हैं उन बच्चों के लिए भी ये वीडियो बहुत ज्यादा सार्थक होने वाला है। चलिए तो भाई अगेन आपको ये वर्ड यहाँ पर दो शब्द आपके पास अंडरलाइन करे गए हैं। भाई या तो ये सही लिखे हैं तो फिर डी ऑप्शन को मैं टिक लगाऊंगा, और यदि ये मेरे पास गलत लिखे हैं तो ए, बी या सी में से कोई मेरे पास यहां पर क्वेश्चन बेसिकली आएगा। या तो वॉज अनहैप्पी सही लिखा है, यदि सही लिखा है तो फिर डी ऑप्शन है, यदि वो गलत है तो ए, बी या सी में से कोई एक चुनना पड़ेगा। तो भाई यहां पर बात यह है कि वो कहना चाह रहा है क्या कि भाई उस लड़की का ब्याह, उसकी शादी एक केयरिंग फैमिली में और एक एकोमोडेटिव फैमिली में कर दी गई, उसके बाद भी वो अनहैप्पी थी, उसके बाद भी वो अनहैप्पी थी। ठीक, अब बहुत ध्यान से मेरी बात सुनना दोस्तों। होता क्या है, जो बी के फॉर्म्स हमारे पास होते हैं ना, बी के फॉर्म्स, जैसे ये बी के फॉर्म्स हमारे पास लिखे हैं, और बी के फॉर्म्स यदि मैं मेन वर्ब की तरह यूज करता हूं, किसकी तरह यूज करता हूं, मेन वर्ब की तरह। जैसे यहां पर वॉज लिखा हुआ था तो इसके बाद तो दूसरा कोई वर्ब लिखा नहीं है, तो यही मेरे पास मेन वर्ब की तरह यूज होगा। तो दोस्तों क्या होता है कि इनको अगर हम लोग के पास बी के फॉर्म्स मेन वर्ब की तरह यूज होते हैं तो सेंटेंस में कई बारी इनको चेंज कर दिया जाता है। कब चेंज करते हैं, बहुत ध्यान से सुनिए। देखिए, अगर किसी की स्टेट चेंज नहीं हुई है लेकिन एक्सपेक्टेड था कि स्टेट चेंज हो जाएगी, मतलब लड़की पहले दुखी थी, बाद में अच्छे घर में शादी कर दी तो भाई खुश हो जाना चाहिए, लेकिन वो अभी भी दुखी है, तो बी के फॉर्म्स अगर कहीं पे लिखे हैं मेन वर्ब की तरह और आपको वहां पर दिखाई दे रहा है कि उस सेंटेंस में कोई भी स्टेट में चेंज नहीं हुआ सामने वाले के, तो वहां पर हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, बी के फॉर्म्स की जगह केप्ट, स्टेड या रिमेन्ड लिखेंगे। मान के चलिए किसी की स्टेट में चेंज आ गया, तब हम लोग क्या करेंगे, बी की फॉर्म्स की जगह बेसिकली बिकम के फॉर्म्स, गेट के फॉर्म्स और टर्न के फॉर्म्स हम लोग दोस्तों यहां पर लिख देते हैं। जैसे यहां पे हमने लिखा Prahlad was happy when his son return home, मतलब पहले वो खुश नहीं होगा लेकिन बाद में वो खुश हो गया। ठीक, तो यहां पर हम लोग दोस्तों वॉज का प्रयोग नहीं करेंगे, यहां पर हम लोग बिकेम लिख सकते हैं, यहां पर हम लोग गॉट लिख सकते हैं और यहां पर हम लोग टर्न्ड भी लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि यहां पर स्टेट में चेंज हो गया है। ऊपर वाले क्वेश्चन में स्टेट में चेंज नहीं हुआ लड़की के, पहले भी दुखी थी अब भी दुखी है। तो यहां पर वॉज की जगह हम लोग दोस्तों केप्ट भी लिख सकते हैं, यहां पर हम लोग स्टेड भी लिख सकते हैं और यहां पर हम लोग रिमेन्ड भी लिख सकते हैं। तो ए ऑप्शन आपका यहां पर सही हो जाएगा, इसमें इंप्रूवमेंट की जरूरत थी।
तीसरा जो मेरे पास क्वेश्चन है वो एरर डिटेक्शन का क्वेश्चन है कि भाई एक सेंटेंस को चार बेसिकली भागों में ब्रेक कर दिया गया है, part one, part two, part three, part four. Fine. तो ये सेंटेंस मेरे पास यहां से लेके मेरे प्यारे दोस्तों यहां तक है, तो या तो ये सेंटेंस सही लिखा है, फाइन, अगर सही लिखा है तो फिर नो एरर हम लोग बोलेंगे। यदि गलत लिखा हुआ है तो भाई किस पार्ट में एरर है सेंटेंस के, पहले में, दूसरे में या तीसरे में, किस पार्ट में एरर है। इसके पहले मैं आपको दोस्तों यहां पर एक कॉन्सेप्ट बेसिकली बताना चाहता हूं। वो कॉन्सेप्ट ये है कि नीचे के दोनों क्वेश्चन आप देखो, नीचे मैंने क्या लिखा है, the climate of Mumbai is better than Hyderabad, और नीचे उसके लिखा है the poems in this book are more interesting than that book. Fine. अब दोस्तों है क्या, किसी भी सेंटेंस में यदि then आता है तो इसका मतलब उस सेंटेंस में मेरे प्यारे दोस्तों कंपैरिजन हो रहा है। क्या हो रहा है? कंपैरिजन। पक्की बात है। अब कंपैरिजन किस चीज का होता है? कंपैरिजन उस चीज का होता है जो चीज then के बाद में लिखी होती है। अब भाई then के बाद में यहां पे लिखा है हैदराबाद, हैदराबाद क्या है? सिटी। लेकिन तुम किसे कंपेयर करना चाह रहे हो? क्लाइमेट को। फाइन, क्योंकि कंपैरिजन एक चीजों का, एक जैसी चीजों का होता है, इंसान का इंसान से, कलर का कलर से, खाने का खाने से। अगर हम सिटी का कंपैरिजन कर रहे हैं तो सिटी का कंपैरिजन सिटी से ही होना चाहिए। Then के बाद में सिटी लिखी है, लेकिन क्वेश्चन किसका कंपैरिजन करना चाह रहा है? क्लाइमेट का। इसका मतलब ये गलत लिखा है। तो हम क्या लिखेंगे? The climate of Mumbai is better than the climate of, the climate of Hyderabad, the climate of Hyderabad, ये हमको यहां लिखना पड़ेगा। इसी प्रकार से नीचे the poems in this book are more interesting than that book. यार उस चीज का कंपैरिजन होता है जो चीज then के बाद में लिखी होती है। आप बुक का कंपैरिजन करना चाहते हो, क्वेश्चन किसका कंपैरिजन करना चाहता है? पोएम्स का। कैसे पॉसिबल है? किताब का कंपैरिजन पोएम से कैसे? एक जैसी चीजों का कंपैरिजन होता है, किताब का किताब से करो, पोएम का पोएम से करो। तो यहां पर हम क्या लिखेंगे? The poems in this book are more interesting than the poems, the poems. फिर यहां पे क्या लिखा था? इन लिखा था, तो बाद में इन ही लिखेंगे, हर जगह ऑफ नहीं आता है। जैसा स्ट्रक्चर इसके बाद है वैसा ही स्ट्रक्चर हमको यहां पर भी लिखना पड़ेगा। जैसा यहां पर क्लाइमेट के बाद में ऑफ लिखा है, इसलिए दोस्तों यहां पर भी मैंने ऑफ ही लगाया है।
ऑफ ही लगाया। एक और चीज यहाँ पर है, रेलेवेंट इंफॉर्मेशन है, वो भी मैं आपको दोस्तों यहाँ पर दिए देता हूँ। और वो रेलेवेंट इंफॉर्मेशन मेरे प्यारे दोस्तों ये है कि यहाँ पर देखो जो सिंगुलर चीजें होती हैं ना उसके लिए हम लोग दैट का यूज करते हैं, और जो प्लूरल चीजें होती हैं उसके लिए हम लोग दोज का यूज करते हैं। तो यहाँ पर द क्लाइमेट की जगह आप यहाँ पर दैट का भी यूज कर सकते थे। The climate of Mumbai is better than that of Hyderabad. और नीचे यहां पर जो द पोएम्स लिखा है इसकी जगह मेरे प्यारे दोस्तों आप दोज भी लिख सकते थे। क्या? The poems in this book are more interesting than those in that book, ये भी आप लिख सकते थे। अब कुछ कहने की जरूरत नहीं है। The climate of Mumbai is better than Hyderabad जो यहाँ पे लिखा है ना तो वो गलत हो जाएगा। The climate of Mumbai is better than that of Hyderabad हो जाएगा, या the climate of Mumbai is better than the climate of Hyderabad हो जाएगा। तीसरे वाले पार्ट में एरर था। चलिए दोस्तों अब मैं यहां पर मूव करता हूं हमारे फोर्थ वाले क्वेश्चन के ऊपर। यार फोर्थ वाला क्वेश्चन भी जो मेरे पास यहां पर है भाई वो भी मेरे पास सेंटेंस इंप्रूवमेंट है कि several ministers have been expected to meet the people tomorrow, कि भाई कुछ मंत्री लोग हैं और एक्सपेक्टेशन ऐसी है कि कल जाकर के वो अपने क्षेत्र की जनता से मिलेंगे। तो भाई सेंटेंस इंप्रूवमेंट का ये सवाल है, मतलब जितना पार्ट बोल्ड और अंडरलाइन किया गया है या तो ये सही है, सही है तो फिर नो इंप्रूवमेंट यहां पर लिखा हुआ, फाइन, इसको हम टिक लगाएंगे, अदरवाइज ए बी या सी में से कोई भी चीज सही हो सकती है। देखो मेरे प्यारे दोस्तों बात यहां पर यह है, नीचे से एक टेबुलर कॉलम आपके स्क्रीन पर अभी अभी आया। यार देखो हमको पता है कि जब कभी भी मैं टेंस की बात करता हूं तो हैव के फॉर्म्स परफेक्ट टेंस में इस्तेमाल करता हूं। फाइन, परफेक्ट का मतलब क्या होता है? परफेक्ट का मतलब होता है कंप्लीट। फिर बी के फॉर्म्स जो मेरे पास होते हैं वो कंटिन्यूअस टेंस में हम लोग यूज करते हैं। फाइन, कंटिन्यूअस टेंस का मतलब होता है ऐसे एक्शंस जो अभी चल रहे हैं और साथ ही साथ टेम्पररी भी हैं, एक्शन परमानेंट नहीं होना चाहिए। फिर डू या डू के फॉर्म्स हम लोग कहां यूज करते हैं? हम लोग यूज करते हैं इनडेफिनिट टेंस में, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं। देखो दोस्तों एक बात मुझे यहां पर और भी पता होना चाहिए, वो क्या है कि भाई बी या बी के फॉर्म्स और हैव या हैव के फॉर्म्स ही मेरे पास इंग्लिश के दो ऐसे फॉर्म्स हैं जिनके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, क्योंकि बी की फॉर्म यदि कंटिन्यूअस में आएगी तो उसके बाद तो वर्ब की बेस फॉर्म प्लस आईएनजी आता है, लेकिन बी की फॉर्म्स और हैव के फॉर्म्स के बाद हम लोग क्या करते हैं, वर्ब की थर्ड फॉर्म भी लिखते हैं। इसमें से हैव के फॉर्म्स के बाद तो हमेशा ही वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, बी की फॉर्म के बाद जब वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है तो हम लोग ये बोलते हैं कि भाई वर्ब की जो फॉर्मेट है ना वो पैसिव है, और हैव के फॉर्म्स के बाद जब वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है तो हम लोग क्या बोलते हैं कि जो हमारे पास वर्ब की फॉर्मेट है ना वो बेसिकली कैसी है, परफेक्ट टेंस की।
तो यार वहां पर लिखा है several ministers have been expected to meet the people tomorrow. ज्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं है यहां पर। आ, इसको मैं बेसिकली हैड कर देता हूं भाई, यहां पर तो हैव लिखा हुआ है ना यार, मुझे पता है कि हैव के फॉर्म्स परफेक्ट टेंस में यूज होते हैं। परफेक्ट टेंस में, परफेक्ट का मतलब कंप्लीट होता है। भाई कंप्लीट हुआ कहां है, एक्सपेक्टेशन है, तो हैव के फॉर्म्स तो आने ही नहीं चाहिए। नीचे ही मैंने आपको बताया भाई, जब हैव के फॉर्म्स नहीं आने चाहिए तो यहां पर हैड है तो फिर ये भी नहीं आएगा। फाइन, यहां पर भी हैव के बेसिकली हमारे पास फॉर्म्स हैं, ये भी नहीं आएगा भाई, यहां पर तो उल्टा एक्सपेक्टिंग भी लिखा हुआ, हैव के फॉर्म से सब जगह हटा दीजिए उसको, और फिर डी भी नहीं हो सकता क्योंकि भाई वो गलत है। हैव के फॉर्म्स वहां जहां पर चीजें पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएं, कंप्लीट कहां हुई, एक्सपेक्ट कर रहे हैं अभी तो कि आएंगे साहबजादे आएंगे, अभी आए कहां हैं, तो यहां पर आंसर क्या हो जाएगा, Chennai. Chennai is going to be the correct answer. Method of elimination से हमने इसको सॉल्व किया कि several ministers are expected to meet the people tomorrow. ध्यान रखिए हैव या हैव के फॉर्म्स परफेक्ट टेंस, परफेक्ट का मतलब कंप्लीट, बी या बी के फॉर्म्स या तो कंटिन्यूअस टेंस में यूज होंगे या बेसिकली पैसिव में यूज होते हैं। कंटिन्यूअस का मतलब वर्ब की बेस फॉर्म प्लस आईएनजी बाद में आएगा और पैसिव का मतलब वर्ब की थर्ड फॉर्म बाद में आएगी। डू या डू के फॉर्म्स इन्फिनेटिव सॉरी इंडेफिनिट टेंस में हम लोग यूज करते हैं, जहां पर हैव या हैव के फॉर्म्स के बाद हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। नेक्स्ट आ जाओ अब भाई, क्या है, look forward to meet you in Kochi, sorry looking forward to meet you in Kochi. Fine, इतनी बात दोस्तों यहां पे लिखी हुई है। फाइन, हम आशा कर रहे हैं कि भाई तुमसे ना हम कोची में मिलेंगे, केरला में। अब सुनो यहां पे भाई, ये भी सेंटेंस इंप्रूवमेंट का हमारे पास सवाल है। फाइन, अब बहुत ध्यान से मेरी बात सुनना दोस्तों। बात यहां पर यह है कि ये जो लुक फॉरवर्ड टू हमारे पास होता है ना, ये इतना पार्ट जो दोस्तों मेरे पास यहां पे लिखा हुआ है, लुकिंग फॉरवर्ड टू या लुक फॉरवर्ड टू, इसका मतलब क्या होता है, टू बी प्लीज्ड और excited that is going to happen. Look forward to ये एक पॉजिटिव कॉन्टेक्स्ट देता है, सिर्फ इतनी बात नहीं कि भाई मिलेंगे केरला में मिलेंगे कोची में मिलेंगे, नहीं, वो तो है ही, इसके साथ एक एक्साइटमेंट भी होती है, जो चीज होने वाली है कि भाई मिलने वाला सामने वाले का अलग, एक अलग ही एक्साइटमेंट है। टू बी प्लीज्ड और excited that is going to happen. Fine, ऐसा। अब बहुत ध्यान से मेरी बात सुनिए, या तो टू मीट you सही लिखा है या तो ये गलत लिखा है। सही लिखा है तो भाई फिर नो इंप्रूवमेंट आएगा, गलत लिखा हुआ है तो भाई या तो ए आंसर होगा या तो बी होगा या तो सी होगा। बहुत अच्छे लेवल का सवाल है, बहुत ध्यान से समझिए दोस्तों। यदि आपको ये कॉन्सेप्ट और डिटेल में जानना हो जो मैं अभी यहां पर बताऊंगा तो वीडियो कोर्स के माध्यम से आप देख सकते हैं, वरना यूट्यूब पर ही हमारे पास नॉन फाइनाइट वर्ब का पार्ट है ये, इसके दो वीडियोस डले हैं, वहां पर इसको बहुत प्रेम पूर्वक देखिएगा। टू जो हमारे पास होता है, टू के दो नेचर होते हैं, आपको पता है। टू या तो हमारे पास इन्फिनेटिव वाला टू होता है, यदि इन्फिनेटिव वाला टू होगा तो बाद में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, या तो टू जो मेरे पास होता है, ये टू दोस्तों मेरे पास प्रीपोजिशन वाला टू होता है, यदि ये प्रीपोजिशन वाला टू है तो इसके बाद में वर्ब की बेस फॉर्म प्लस आईएनजी आती है, जो कि मेरे पास किसकी तरह मैं इसको बोलूंगा कि भाई ये नाउन की तरह बिहेव करेगी, और इसको बोलूंगा क्या मैं, जेरेंड बोलूंगा, क्योंकि हम सभी को पता है कि जितनी भी प्रीपोजिशन होती हैं उनके बाद हमको नाउन लगाना होता है। पहली बात तो ये हो गई। अब कैसे पता चलता है कि जो टू हमारे पास लिखा है वो इन्फिनेटिव वाला टू है? यदि इन्फिनेटिव वाला हुआ तो बाद में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगानी पड़ेगी, या टू प्रीपोजिशन वाला टू है, यदि प्रीपोजिशन वाला हुआ तो वर्ब की बेस फॉर्म प्लस आईएनजी लगानी पड़ेगी। ये मैंने बताया है कि ये हम लोग पता करते हैं टू के पहले जो वर्ब लिखा है उससे। ये कोई छोटा मोटा कॉन्सेप्ट नहीं है, पक्का आएगा पेपर में। वर्ब यदि हमारे पास ट्रांजिटिव है, यदि वर्ब ट्रांजिटिव होता है तो टू जो हमारे पास होता है वो इन्फिनेटिव वाला टू होता है, और यदि टू के पहले जो वर्ब लिखा है वो इंट्रांजिटिव है तो जो टू मेरे पास लिखा हुआ है ना वो प्रीपोजिशन वाला टू होता है। दोस्तों इसके पहले जो वर्ब यहां पर हमारे पास लिखा है ये इंट्रांजिटिव है, इसलिए जो टू यहां पर आएगा, ये जो टू यहां पे लिखा हुआ है ये प्रीपोजिशन वाला टू है, मतलब इसके बाद जो वर्ब आएगी, जस्ट बाद जो वर्ब आएगी वो होना चाहिए आईएनजी फॉर्मेट में, जो या तो ये लिखा है जस्ट बाद, या तो ये लिखा है, तो या तो बॉम्बे आंसर होगा या चेन्नई आंसर होगा। अब बॉम्बे या चेन्नई में से कौन सा सही होगा? तो भाई बॉम्बे होगा। क्यों? टू मीटिंग हुम, what या हुम का रिप्लाई क्या होते हैं? नाउन होते हैं। तो भाई डायरेक्टली नाउन यहां पर कहां दिया हुआ है? यू में। अगर ये छोटी छोटी चीजें अगर आपको सीखनी है दोस्तों, बहुत ज्यादा कुछ नहीं जाने वाला है, फंडामेंटल का एक कोर्स है, यदि उसको भी आप ले लेंगे मात्र निन्यानवे रुपए में वो आपको पड़ेगा, तो भी आपके इंग्लिश में 20 से 25% इंप्रूवमेंट आएगा, इस बात की मेरी यहां पर गारंटी है। तो look looking forward to meeting you in Kochi दोस्तों, यहां पर हमारे पास आंसर होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट मैं यहां पर आता हूं, the man finished to painting the wall and went home. Sentence improvement का फिर से ये बहुत ही बेहतरीन सा सवाल आपके सामने आता हुआ। तो दोस्तों देखो, मैं यहां पर आपको एक बात बताता हूं, बहुत प्रैक्टिकल, क्योंकि नॉन फाइनाइट वर्ब आपको पूरे यूट्यूब पर कोई नहीं कराएगा उससे सवाल क्या है कि भाई नॉन फाइनाइट वर्ब में दो चीजें होती हैं, एक इन्फिनेटिव होता है और एक जेरेंड होता है। अभी पिछली वाली स्लाइड में डिस्कस हुआ। इन्फिनेटिव का मतलब टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, और जेरेंड का मतलब क्या होता है, वर्ब की बेस फॉर्म प्लस आईएनजी, जो कि किसकी तरह मेरे प्यारे दोस्तों काम करती है, नाउन की तरह। फाइन, इन्फिनेटिव या जेरेंड बेसिकली जब हम लोग लिखते हैं तो वो कब लिखते हैं, ये हम लोग लिखते हैं मेन वर्ब के बाद। किसके बाद? मेन वर्ब के बाद। यदि मेन वर्ब के बाद या उसके, देखो यहां पर अगर कोई काम मेन वर्ब के बाद में हो रहा है, मेन वर्ब के बाद में यदि कोई काम हो रहा है तो वहां पर हम लोग लगाते हैं इन्फिनेटिव। यदि कोई काम मेन वर्ब के साथ साथ हो रहा है या उसके पहले हो चुका है तो वहां पर दोस्तों हम लोग यूज करते हैं जेरेंड। कभी भी इसमें कंफ्यूज मत करना। कोई काम यदि मेन वर्ब के बाद होगा तो इन्फिनेटिव आता है, ये प्रैक्टिकल डिफरेंस है। और यदि कोई काम मेन वर्ब के साथ साथ हो रहा है या उसके पहले हो चुका है तो फिर जेरेंड आता है। The man finished to painting the wall and went home. यार देखो फिनिश और यहां पे क्या लिखा है? पेंट। ये हो गया मेन वर्ब और एक आपके पास काम यहां पर ये हो गया, ठीक है ना, मेन वर्ब ये हो गया और एक काम आपके पास ये हो गया। भाई अगर कोई काम फिनिश हुआ है तो या तो जिस समय बोल रहे हो उसी समय फिनिश हुआ है या उसके पहले हो चुका है, या तो वो पर्टिकुलर काम उसी समय फिनिश हुआ है या उसके पहले हो चुका है। तभी तो बोल रहे हैं कि भाई काम खत्म हो गया, या तो जब तुम बोल रहे हो उस समय खत्म हो गया या उसके पहले खत्म हो गया। तो ये वाला जो काम है ये मेन वर्ब के पहले वाला काम है या ये काम उसके साथ साथ हुआ है, या तो जिस समय बोल रहे हो उसी समय फिनिश हुआ है पेंट वाला काम, या तो उसके पहले हो चुका है इसलिए अब बोल रहे हो। तो ऐसे केस में हमेशा क्या आता है, जो काम मेन वर्ब के साथ साथ होता है या उसके पहले हो चुका होता है, ऐसे में आता है जेरेंड। तो क्या लगाएंगे? The man finished painting the wall and went home. इसको मैं एक दो एग्जांपल से और समझा देता हूं, बहुत बेहतर क्लियर आपको अभी हो जाएगा। देखो दोस्तों, यहां पर मैं ले लेता हूं इरेजर और इसको मैंने कर दिया इरेज यहां पे। अब सुनो यहां पर, the man the man wanted dash to watch या वॉचिंग टीवी, इतना लिखा है यहां पर, पूरा क्लियर हो जाएगा अभी आपको। यहां पर क्या देखो, यहां पर ये मेन वर्ब है, ठीक है, और इस ब्लैंक में या तो इन्फिनेटिव भरना है या तो आपको क्या भरना है, जेरेंड भरना है। इन दोनों में से कुछ एक चीज को आपको भरना है। भाई पहले इच्छा होगी, बाद में ही तो देखेंगे। तो यहां पर जो काम होगा ये मेन वर्ब के बाद वाला काम हुआ ना, तो यहां पर हम लोग क्या लिखेंगे, टू वॉच। मेन वर्ब के बाद वाला काम होगा, पहले इच्छा होगी वांट, तभी तो देखोगे।
तो मेन वर्ब के बाद होगा ये काम, इस प्रकार से पता करते हैं। नेक्स्ट आ जाओ दोस्तों, अपकमिंग वीडियोस ऑन यूट्यूब छोड़िएगा नहीं, मैं फिर से आपसे कह रहा हूं। एक तो वोकैबुलरी एक्सप्रेस बहुत खिचड़ी पका के रखी है यूट्यूब पर, वोकैब का बिल्कुल श्योर शॉट, हर चीज, antonym, synonyms, previous year, one word substitutions, idioms and phrases, misspelled words, सभी चीजें दोस्तों मैंने यहां पर अवेलेबल कराई हुई हैं। और सुपर हंड्रेड क्वेश्चंस और साथ में इनके कॉन्सेप्ट्स जो हर क्वेश्चन में मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूं कि ग्रामर पे पूरी तरह से कमांड आ जाएगी। फाइन, चलिए दोस्तों इसके बाद आता हूं क्वेश्चन नंबर सेवन पर। क्या है? Nirmala want nothing but watching TV. Nirmala want nothing but watching TV. दोस्तों देखो अब यहां पर बात सबसे बड़ी ये आती है कि नथिंग बट जो दोस्तों मेरे पास यहां पर है, दोस्तों जो नथिंग बट यहां पर मेरे पास है, इसके पहले जरा आप यहां पर देखें वांट लिखा हुआ है, जो कॉन्सेप्ट मैंने अभी एक्सप्लेन करा ये हो गया मेन वर्ब। इसके बाद आपने एक वर्ब ये इस्तेमाल कर दिया वॉचिंग, तो भाई पहले इच्छा होगी, देखेंगे बाद में, ठीक है ना। तो मेन वर्ब के बाद वाला काम है ये, ये बाद वाला काम है, यहां पर क्या आना चाहिए? टू वॉच। फाइन, तो Nirmala want nothing but to watch TV. Last वाले क्वेश्चन में आओ, the officer has given orders to his soldiers yesterday. दोस्तों देखो एक बहुत बड़ा पॉइंट यहां पर निकल करके आया। आप अगर देखें तो आदमी कायदे से टेंस भी नहीं पढ़ता। भाई मैंने यहां क्या लिखा है? टाइम डिसाइड्स दी टेंस। क्या लिखा हुआ है? टाइम डिसाइड्स दी टेंस। यार देखो यहां पर क्या, the officer has given orders to his soldiers yesterday. यार यस्टरडे जो यहां पे लिखा हुआ है ना, यस्टरडे है टाइम, और ये टाइम किस चीज का है? ये है टाइम पास्ट इंडेफिनिट का। मैंने यहां पर क्या लिखा? जैसा टाइम होगा वैसा टेंस होगा। यार टाइम है पास्ट इंडेफिनिट का, और यहां पर हमने हैज गिवन बेसिकली लिख के रखा हुआ है। क्या लिख के रखा हुआ है? हैज गिवन। तो भाई हैज गिवन कैसे आ जाएगा? इसको मैं यहां पर कर देता हूं, वन में कर देता हूं यहां पर, अब ज्यादा सही है। फाइन, हैज गिवन यहां पर कैसे आ जाएगा भाई? हैज प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म आप कहां लिखते हो? ये आप लिखते हो प्रेजेंट परफेक्ट में। कहां लिखते हो इसको? प्रेजेंट परफेक्ट में। यार टाइम है पास्ट इंडेफिनिट का, लिख रहे हो प्रेजेंट परफेक्ट, कैसे काम चलेगा? टाइम डिसाइड द टेंस, जैसा टाइम वैसा टेंस। तो भाई यहां पर क्योंकि टाइम पास्ट इंडेफिनिट का था, तो यहां पर भी हमें इसको एलिमिनेट करना पड़ेगा। जो टेंस भी हमारे पास है ना, वो पास्ट इंडेफिनिट लिखना पड़ेगा। यहां पर क्या लिखना पड़ेगा? Gave. The officer gave orders to his soldiers yesterday. तो यहां पर इसके पास हमारे पास क्या हो गया? बॉम्बे ऑप्शन हो गया। दोस्तों फिर से इस चीज को मैं रिपीट कर रहा हूं कि भाई इस कोर्स की तरफ जरूर आप एक बार ध्यान दे लीजिए, और इसके साथ ही साथ यदि ये वीडियो आपको पसंद आया हो लाइक जरूर करिए। दोस्तों मैं जानता हूं कॉन्सेप्ट्स मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन आपको करे हुए हैं, इन्हीं क्वेश्चंस का आप रिवीजन करिए, इस वीडियो को शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।